नमस्कार friends, right with Prem YouTube channel में आपका फिर से स्वागत। फ्रेंड्स फ्रेंड्स आप देख रहे हैं यहाँ पर एक डिस्क इफेक्ट जो है फोटो का किस प्रकार से हम क्रिएट कर सकते हैं किसी भी photoshop में। बिल्कुल आसान है और बहुत ही शानदार तरीका है। अगर इसका इफेक्ट का लुक जो है आप एल्बम में भी लगाते हैं या यूज करते हैं तो बहुत ही शानदार सा इफेक्ट आने वाला है। ये भी एक मैंने बनाया था, आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार जो है डिस्क का इफेक्ट है और आप अपनी एल्बम में इसे लगा सकते हैं और यूज कर सकते हैं। डिस्क इफेक्ट हम किस प्रकार से क्रिएट करेंगे फ्रेंड्स, यही हम इस वीडियो में बताने वाले हैं आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक फाइल लेंगे, न्यू फाइल, ठीक है। न्यू फाइल लेने के लिए आपको ध्यान ये रखना है कि आपकी हाइट विड्थ सेम रखनी है। मैं विड्थ और हाइट दोनों टेन टेन रख रहा हूँ। रेजुलेशन आपको 300 रखना है, मुझे ट्यूटोरियल बनाना है इसलिए मैं 200 ही रख रहा हूँ। आ, ओके। तो इस प्रकार से आपके पास एक न्यू फाइल आ जाएगी जो चारों तरफ से समान होगी, यानी उसकी हाइट विड्थ तो बराबर होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर यहाँ पर आप देखेंगे शेप टूल है, कस्टम शेप। यहाँ से आपको एलिप्स टूल जो है वो सेलेक्ट करना है जो कि जीरो वाला है। और यहाँ पर आप जो है देख लीजिए, यहाँ पर शेप लेयर पर रखना है। कलर यहाँ पर आ रहा है, आप कोई सा भी कलर दे सकते हैं। यहाँ का कलर का कोई इशू नहीं है इसलिए मैं ब्लैक ही रख रहा हूँ। उसके बाद में हम एक शेप बनाएंगे राउंड। ये राउंड बनेगी और ये कैसे बनेगी, आप शिफ्ट प्रेस करके इसको खींचिए। कैसे मैं बताता हूँ, आप जैसे ऐसे बनाएंगे तो इस, इस प्रकार से बन जाएगी। लेकिन आपको इसको सेलेक्ट करने के बाद में शिफ्ट प्रेस करना है और उसके बाद में आप इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो इस प्रकार से ये बन जाएगी, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, इस लेयर पर जाना है आपको, यहाँ पर रेस्टराइज लेयर कर देना है, ठीक है। ये रेस्टराइज हो जाएगी। उसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स, कंट्रोल ए करना है। कंट्रोल ए करेंगे तो ये पूरी सेलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद में आपको मूव टूल पर सेलेक्ट करना है। मूव टूल आ जाएगा तो इस प्रकार का बार जो यहाँ पर ऊपर देख रहे हैं आप आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर बीच बीच में जो पॉइंट है अलाइन वर्टिकल सेंटर और यहाँ पर जो है अलाइन हॉरिजॉन्टल सेंटर, तो ये चारों तरफ से जो है वो बिल्कुल सेंटर में आ जाएगी, जिसके चारों तरफ बराबर जगह होगी। उसके बाद में आपको डी सेलेक्ट करना है। डी सेलेक्ट करने के लिए आप कंट्रोल डी प्रेस करेंगे, डी सेलेक्ट हो जाएगा। इतना हो गया फ्रेंड्स। इसके बाद में आपको व्यू में जाना है और यहाँ से न्यू गाइड लेनी है। क्लिक करेंगे, न्यू गाइड में आपको क्या करना है, मैंने 10 की साइज ली थी, 10 बाई 10 की, इसलिए मैं यहाँ पर पोजीशन 5 करूँगा। आपको भी 5 करना है, वर्टिकल रखना है और ओके करना है। अगर आप साइज़ कोई दूसरी लेते हैं तो आपको उसका जो सेंटर कितना, जैसे 15 की ली है तो 7.5 का, 12 के ली है तो 6 पर, मैंने 10 की ली है इसलिए 5 पर किया, ठीक है। तो जैसे ही मैं यहाँ करूँगा, यहाँ पर 5 पर आप देख सकते हैं एक गाइड आ जाएगा। मैंने एक गाइड ले लिया है अब हम फ्रेंड्स क्या करेंगे, वापस कस्टम शेप टूल इसी में जाएंगे और इस बार रेक्ट एंगल टूल ले लेंगे। ये रेक्ट एंगल टूल हमने ले लिया। अब हम यहाँ से जो अपने गाइड बनाया है वहाँ से हम इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, पतला करेंगे और इस प्रकार से हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में आप क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और इसको भी रेस्टर, रेस्टराइज लेयर में बदल देंगे। रेस्टराइज लेयर में बदल गया। अब आप जूम करके देखेंगे कि आपको ये कितना रखना है, तो यहाँ से आप जितना रखना चाहे इसे रख सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप जूम करके इसे अलाइन, अ, कर सकते हैं, आपको कितना रखना है, ठीक है। अब मैं बताऊंगा आपको कि आपको रखना कितना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जूम करके यहाँ से एक दो तीन और साढ़े तीन पॉइंट है, तो हम इसको एडजस्ट कर लेंगे कहाँ पर हमको रखना है इसे। तो हमने दोनों तरफ जो है ये रख लिया है, सेंटर में है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, अ, जूम करके और देख सकते हैं आप, ठीक है। अगर आप इसे और भी बड़ा करना चाहे तो कर सकते हैं, कंट्रोल टी करेंगे और उसके बाद में आप यहाँ पर, यहाँ पर एक दो तीन चार पॉइंट रख दीजिए या पाँच पॉइंट रख दीजिए, ठीक है, ओके। आप अपनी इच्छा के अनुसार, आप अपनी सुविधा के अनुसार रख सकते हैं कि आपको हर लेयर के बीच में गैप कितना देना है, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा कम रखूँगा गैप, ओके कर दिया। अब फ्रेंड्स क्या करना है, अब हमको गाइड की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से हम क्लियर गाइड कर देंगे, गाइड हट जाएगा। अब हम यहाँ पर शेप सबसे ऊपर जो है ये वाली जो हमने ये लाइन बनाई है, क्लिक रखेंगे और सेलेक्ट में जाएंगे और लोड सिलेक्शन करेंगे, ठीक है, और ओके कर देंगे। तो इस प्रकार से सिलेक्शन बन जाएगा। सिलेक्शन बनने के बाद में आपको क्या करना है, राउंड शेप जो है नीचे वाली उस पर जाना है और डिलीट प्रेस करना है, ठीक है। उसके बाद में वापस आपको ऊपर वाले सेलेक्ट करनी है और कंट्रोल टी करना है और उसके बाद में यहाँ पर आपको 45 करना है, ठीक है। 45 कर रही ऐसे हो जाएगी। अब वापस आपको नीचे वाली जो है वो सेलेक्ट करनी है, ठीक है। इसके लिए आपको एंटर प्रेस करके इसको, अ, सेलेक्ट इन्वर्स करना होगा। जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे और उसके बाद में नीचे वाली लेयर को सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल डी प्रेस करेंगे करेंगे यानी डिलीट हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर निशान, मैं आपको बताता हूँ थोड़ा सा बड़ा करके, ठीक है। अब पैलेट ऑप्शन मैंने बड़ा कर लिया है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर क्रॉस आ गया। अब हम क्या करेंगे, ऊपर वाले को सेलेक्ट करना है, फिर कंट्रोल टी करना है और उसके बाद में आपको यहाँ पर 45 करना है जिससे कि ये घूम जाए, ठीक है। और वापस एंटर प्रेस करना है और एंटर प्रेस करने के बाद में ये अनसेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में शेप वन पर वापस आना है और डिलीट प्रेस करना है, ठीक है। और वापस शेप वन पर जा, ऊपर वाली पर जाना है, यानी इस डंडी वाली पर कंट्रोल टी करना है और उसके बाद में यहाँ पर आपको 45 करना है, ठीक है। ये करने के बाद में आपको वापस एंटर करना है, यानी कि आपने इसे सेलेक्ट कर रखा है कंट्रोल टी से, या फिर आप डबल क्लिक करके इसको हटा सकते हैं, ठीक है।
ये ध्यान रखें कि जब आप डिलीट करेंगे तो आपका ये सेलेक्ट रहना चाहिए। अगर सेलेक्ट नहीं है तो आप वापस सेलेक्ट में जा कर के, सेलेक्ट में जाकर लोड सिलेक्शन ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में क्या करना है, वापस इस शेप पर आना है और डिलीट प्रेस करना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं ये इमेज जो है पूरी तरह से मतलब सर्कल इसका बन गया है। अब हम शेप वन पर जाएंगे और यहाँ से डिलीट प्रेस करेंगे, ठीक है, और डिलीट कर देंगे, ठीक है। और ये जो सिलेक्शन है ये हम हटा सकेंगे कंट्रोल डी करके, ठीक है। ये हो गया। ये होने के बाद फ्रेंड्स क्या करेंगे, वापस हम इस शेप टूल में जाएंगे, एलिप्स टूल लेंगे और एक बार वापस शिफ्ट प्रेस करते हुए उसका राउंड बना देंगे, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर रेस्टराइज लेयर कर देंगे, ठीक है। देखिए एक, एक बात ध्यान रखिए, जब आप इस पर करेंगे तो ये ऑप्शंस रेस्टराइज लेयर का नहीं आएगा, ठीक है। आप अगर इस पर करेंगे तब भी disable vector mask, delete vector mask, rasterize vector mask, क्योंकि ये विक्टर मास्क है। आपको इसे यहाँ पर खाली जगह है वहाँ पर क्लिक करना है तो आएगा रेस्टराइज लेयर, ठीक है। ये बात ध्यान रखें। रेस्टराइज लेयर किया, रेस्टराइज लेयर होने के बाद में आपको क्या करना है, कंट्रोल ए करना है जिससे कि सेलेक्ट हो जाएगी। मूव टूल को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर बीच में जो है अलाइन वर्टिकल सेंटर और अलाइन हॉरिजॉन्टल सेंटर कर देना, तो ये बिल्कुल आपके सेंटर में आ जाएगा, ठीक है। अब आप डी सेलेक्ट करके इसका सिलेक्शन हटा सकते हैं। अब आपको क्या करना है, इसको सेलेक्ट रखते हुए सेलेक्ट करके इसको आप अपने अनुसार सेट कर लीजिए कि आपको कहाँ तक कितना राउंड देना है, ठीक है। उसके बाद में आप सेलेक्ट में जाइए और लोड सिलेक्शन कर लीजिए, ओके, ठीक है। ये सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको नीचे वाली शेप डिलीट करनी है, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए और उसके बाद में डिलीट बटन प्रेस कर दीजिए, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ डी डी बटन प्रेस करना है, कंट्रोल डी, तो ये अनसेलेक्ट हो जाएगा और वापस कंट्रोल टी करना है। आ, पहले उसको उसको सेलेक्ट कर लीजिए जिसको हमने नया बनाया था। छोटे वाले शेप पर क्लिक कीजिए, उसके बाद कंट्रोल टी कीजिए और उसे थोड़ा सा नीचे कर दीजिए। आपको ये ध्यान रखना है कि जितना स्पेस इस दोनों के बीच में है, यानी जो स्पेस आपने यहाँ पर ले रखा वही स्पेस आपका यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है। ये हो गया। अब आप देख सकते हैं डिस्क हमारी बनकर के तैयार है। अब हमको क्या करना है, हमको उसकी लेयर बनानी है बहुत सारी। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर, और उसके बाद में यहाँ से मैजिक वन टूल लेंगे और एक पर क्लिक कर देंगे। जैसे ये सेलेक्ट हो जाएगा आप कंट्रोल जे प्रेस कीजिए तो इसकी एक डुप्लीकेट बन जाएगी, ठीक है। अब उस वापस उसी को सेलेक्ट कीजिए, अब उसके पास वाली को सेलेक्ट कर दीजिए और कंट्रोल जे प्रेस कीजिए, तो ये लेयर बन गई, दूसरी लेयर बन गई। अब हम तीसरी लेयर की बारी है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, वापस इसी शेप को सेलेक्ट करना है, उसके बाद उसको सेलेक्ट करना है, उसके बाद कंट्रोल जे करना है, तो ये तीसरी लेयर बन गई।
उसी प्रकार से आप आगे करते जाएंगे। इस लेयर को वापस सेलेक्ट करना है और इस बार इसे सेलेक्ट करना है और कंट्रोल जे। इस प्रकार से आप बारी बारी सबको कंट्रोल जे के माध्यम से आप करके डुप्लीकेट बना लीजिए। तो मैं ये फटाफट कर रहा हूँ ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो। और उसके बाद में ये होने के बाद में इसको कर दिया कंट्रोल जे, ठीक है। और इस प्रकार से हमारी आठ लेयर जो है ये बन जाएगी, ठीक है। और उसके बाद में इस लेयर को आप हाइड कर दीजिए यहाँ से, ठीक है। अब हम देखेंगे कि हमारा जो है वो सर्कल पूरी तरह से बन गया है। अब हम यहाँ से इसको छोटा कर देंगे क्योंकि अब इसकी ज़रूरत नहीं है पैलेट की। ओके, ठीक है। और अब हम इसको इसके अंदर एडजस्ट कर देते हैं, ठीक है। अब फ्रेंड्स ये बन कर के हमारा तैयार हो गया। अब हम इसमें फ़ोटो जो है वो डालेंगे। किस प्रकार से डालेंगे मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले ऊपर वाले को क्लिक कीजिए या फिर आप नीचे वाले को क्लिक कीजिए, जहाँ से भी आप शुरू करना चाहे ऊपर वाले से कर लीजिए। उसके बाद में आपने को नौ फ़ोटो लेने हैं, मैंने यहाँ पर ले रखे हैं। फ़ोटो आप सेलेक्ट कर दीजिए पहले कोई भी नौ फ़ोटो जिन्हें आप लगाना चाहते हैं इस इमेज के अंदर। मैंने वो सारे फ़ोटो ले लिए हैं जिन्हें मैं इसके अंदर यूज करूँगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले ये फ़ोटो है, मैं control A, control C, control W, ठीक है। और उसके बाद में मुझे उसी लेयर पर जाना है यहाँ पर, और शेप नंबर टू जो है हमने बनाई थी राउंड वाली, उस पर क्लिक करना है। या फिर आप क्या करेंगे, उसको सेलेक्ट करेंगे राउंड वाली को, उसके बाद में उसके ऊपर पेस्ट कर देंगे। उसके बाद कंट्रोल टी करेंगे और उसे छोटा कर लेंगे, ठीक है, आपकी शेप के अनुसार कितना आपको रखना है, ठीक है। यहाँ पर रख लीजिए। और उसके बाद में आपको क्या करना है, इसकी क्लिपिंग मास्किंग करनी है। अल्ट कंट्रोल जी प्रेस कीजिए, क्लिप हो जाएगी। टी कीजिए और इसे बड़ा कर दीजिए जितना आपको रखना है, ठीक है। मान लीजिए आपको इतना रखना है, ठीक है, हो गया। उसके बाद फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, लेयर नंबर टू को सेलेक्ट करेंगे या फिर हम इसमें इफ़ेक्ट देना चाहे तो यहाँ पर लेयर में जाएंगे, लेयर स्टाइल, और यहाँ पर कलर ओवरले कर देंगे हम। और यहाँ से आप इसको कोई सा भी मोड देकर देख लीजिए कि किस मोड में आप इसको रखना चाहते हैं और कैसा इफ़ेक्ट आप देना चाहते हैं, ठीक है। जैसा आप इफ़ेक्ट देना चाहे उसे आप रख सकते हैं, ठीक है, ब्लाइंड मोड में, या आप अदर दूसरे तरीके से भी कोई इफ़ेक्ट देना चाहे तो दे सकते हैं। मैं इसको ये इफ़ेक्ट दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स क्या करेंगे, हम एक नंबर लेयर को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद में हम एक फ़ोटो और ले लेंगे यहाँ से, ठीक है। उसके बाद में कंट्रोल we और alt control G means clipping mask, ठीक है। और यहाँ पर आप उसको सेट कर दीजिए अपनी इमेज के अनुसार कैसे आपको करना है सेट, ये कर दिया। अब आप उसे उसके ऊपर कोई इफेक्ट देना चाहे तो दे सकते हैं। आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ से कोई सा भी इफेक्ट जो है आप देना चाहे वो दे सकते हैं।
ठीक है, ब्लैक एंड वाइट हो गया, ओके। अब आप जो है सेकंड नंबर पर क्लिक करने के लिए लेयर वन में हो गया, लेयर टू पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद में एक फ़ोटो और ले लीजिए, टू को सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद कंट्रोल वी कर दीजिए और अल्ट कंट्रोल जी प्रेस कर दीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार से ये यहाँ पर आ जाएगी। आप किसी भी प्रकार से लगा सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो वैसा आप लगा सकते हैं। ये अब इस पर आप कोई सा भी इफेक्ट दे सकते हैं, यहाँ से भी दे सकते हैं। यहाँ पर हम इसको ब्लू दे देते हैं और यहाँ से हम कर देंगे सॉफ्ट लाइट, ठीक है, ओके। आप इफेक्ट किसी प्रकार से दे सकते हैं। उसके बाद तीन को सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ से एक और इमेज ले लेनी है हमें और यहाँ पर कंट्रोल we यानी पेस्ट कर देना है और अल्ट कंट्रोल जी करके ग्रुप कर सकते हैं। इमेजेज बहुत बड़ी हैं इसलिए मुझे टाइम लग रहा है। ये होने के बाद में इस पर भी आप इफ़ेक्ट कोई सा भी लगा सकते हैं। इसको हम किसी और टोन में कर लेते हैं, आप जो चाहे वो कर सकते हैं। और इसका जो है कलर हम चेंज करके देख सकते हैं। हम इसको ग्रीन वाला इफेक्ट देते हैं, ओके। उसी प्रकार से बारी बारी से हम उसके अंदर इमेज जो है वो डालते रहेंगे। चार को सेलेक्ट किया, control V alt control G, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पर भी आप कोई भी इफेक्ट देना चाहे तो दे सकते हैं। हम यहाँ पर किसी और इफेक्ट को दे देते हैं, इस बार रेड का दे देते हैं और सॉफ्ट लाइट, या फिर यहाँ से आप स्क्रीन भी कर सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे वो कर सकते हैं। और उसके बाद में हम आगे जाएंगे, इस इमेज को ले लेंगे, पाँच को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल we करेंगे, अल्ट कंट्रोल जी करेंगे और ग्रुप हो जाएगी। कंट्रोल टी करेंगे और इसे मिनिमाइज कर लेंगे कि हमको कितना इसको रखना है, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद में इसको भी हम ब्लैक एंड वाइट कर लेंगे। फिर आगे हम सेलेक्ट करेंगे और उसी प्रकार से हम लेते रहेंगे एक एक। और इस बार आपको क्या करना है, ये सामने वाली ब्लैक एंड वाइट है, ये भी ब्लैक एंड वाइट है, इस बार हम ब्लू इफेक्ट देंगे। लेकिन इससे पहले हम कंट्रोल we करेंगे और अल्ट कंट्रोल जी करेंगे तो ग्रुप हो जाएगी, यानी कि मास्किंग हो जाएगी इसकी। और इसको हम छोटा कर देंगे, जितना हमको रखना है हम रख लेंगे, ठीक है। और इस पर हम जो है ब्लू इफेक्ट दे देंगे क्योंकि आमने सामने का सेम इफेक्ट रहेगा तो अच्छा रहेगा। कलर ओवरले करते हैं, उसके बाद ब्लू कलर को सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से हम सॉफ्ट लाइट या स्क्रीन कर देते हैं, तो इस प्रकार का जो इफेक्ट जो है वो आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में इसके आगे वाली को सेलेक्ट करना है सात नंबर को। उसके बाद में यहाँ से हम ये फ़ोटो ले लेते हैं और यहाँ पर कंट्रोल we करके पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करने के बाद अल्ट कंट्रोल जी प्रेस करेंगे, टी प्रेस करेंगे और इसको छोटी कर देंगे। यानी आपको क्या करना है, हर बार जो है आपको इसकी मास्किंग करनी है या अल्ट कंट्रोल जी प्रेस करना, ठीक है। इसके बाद में इसके सामने वाला जो इफेक्ट है वही इस पर इफेक्ट दे देना है आपको।
कलर ओवरले पर जाएंगे और यहाँ से आप ग्रीन ले लेंगे और उसके बाद में यहाँ से आप सॉफ्ट लाइट, ठीक है। तो इस प्रकार से इफेक्ट आ गया है। अब हमारी एक इमेज और बची है, इसको हम control A, control C, control W, यहाँ पर एट नंबर को हमें सेलेक्ट करना है पहले, इसके अंदर इसे ग्रुप करना है, कंट्रोल टी करना है और इसे छोटा कर लेना, ठीक है। अगर आप इमेज की साइज़ पहले से छोटी करके रखेंगे या फिर आप collage जब बड़ा बनाएंगे तो इफेक्ट आपका बिल्कुल शानदार सा आएगा, ठीक है। ये हो गया। अब हम इसके ऊपर जो है इफेक्ट दे देंगे रेड कलर का और इसको हम कर देंगे सॉफ्ट लाइट, ठीक है। हम यहाँ पर मोड चेंज करके भी देख सकते हैं कि किस में इफेक्ट आएगा। स्क्रीन में भी आ रहा है, थोड़ा सा आप लाइट यहाँ से ऑपोजिट कर सकते हैं जैसा इफेक्ट आपको रखना है, ठीक है। तो इस प्रकार से collage जो है वो बन गया है, तो आप देख सकते हैं। अगर आप यहाँ पर स्ट्रोक देना चाहे तो क्या करेंगे आप, अब जो हम सब नीचे वाली जो शेप थी जो हमने बना रखी थी वहाँ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में क्या करेंगे, यहाँ पर इसको आप सेलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ पर लेयर स्टाइल पर क्लिक करेंगे और स्ट्रोक पर जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्ट्रोक आ रहा है, इसको आप इनसाइड कर लीजिए और उसके बाद में आप यहाँ से साइज थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं और इसकी ऑपोसिटी जो है वो कम करना चाहे कर सकते हैं। और अगर शैडो देना चाहते हैं आप तो यहाँ से आप शैडो दे सकते हैं इसे, ठीक है। ओके कर लीजिए और इसके बाद में आपका disk effect जो है वो तैयार हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे वाली जो लेयर थी बैकग्राउंड लेयर, उसको आपको कंट्रोल जे करके डुप्लीकेट करना है। डुप्लीकेट हो गई है। अब फ्रेंड्स क्या करेंगे, यहाँ पर आप जाएंगे और स्ट्रोक में जाएंगे और यहाँ से आप स्ट्रोक इनसाइड कर लेंगे और यहाँ से थोड़ा सा स्ट्रोक आप बढ़ा देंगे और उसके बाद में यहाँ से आप कोई भी कलर पैटर्न जो रखना चाहे वो रख सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए हमने ये रखना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ से आप स्केल जो है इसका बढ़ा सकते हैं जितना आपको रखना है, मेरे ख्याल से इतना ही रखें आप। और उसके बाद में ऑपोसिटी जो है आप थोड़ी सी कम ज़्यादा करना चाहे तो कर सकते हैं और ओके कर दीजिए। इस प्रकार से हमारा एक disk effect जो है बनकर के तैयार हो गया है और इसे हम कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स किस प्रकार से बना है कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नए ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।